नमस्कार दोस्तों रेकोर काफी बड़ा मुकाबला खेला जाता हुआ विजनोर के अंदर इसकीम का मुकाबला खेला जाता हुआ आमिर फ्रोम गुडगाम वर्सेज डाक्सर जिसान वर्सेज नौरपुर के बेच ये मुकाबला खेला जाता हुआ कसीनो ग्राउंड नौरपुर में मुकाबला चलता हुआ दस ओबर में 150 रन 6 विकेट और 6 फिल्डर के बेच ये मुकाबला लगबग 48,49 रुपे की स्कीम और भार से भी हो सकता है कुछ नहीं कह सकते कितना लगा है प्रोम गुडगाम वर्सेज डाक्टर जिसान नौरपुर के बीच कसीनो ग्राउंड पर ये मुकाबला खेला जाता हुआ और मुकाबला शुरू होता हुआ दस ओबर में 150 रन 4849 रुपे का मुकाबला 6 फिल्डा 6 डिकेट पहली बोल ले करते हैं डाक्टर जिसान एमपार का इसारा वाइड बोल नो डाउट वाइड बोल वाइड के बाद पहली बोल जिसान डाक्टर जिसान दुवारा जबरदस्ट गहन थी और उससे भी जबरदस्ट छक्का लगाते हुए आमिर फ्रों गुडगाम पहली बोल पर जबरदस्ट छक्का अनोकी बल्ले बाजी दिखाएंगे आमीर या फिर जब दस्त के इंद बाजी करेंगे डाक्टर जिसान दूसरी बोल और कटर बोल फिल्डर पीछे उसके नीचे मोजूद और जी हाँ एक ओर बहतरीन केच और पहला विकिट आउट होता हुआ बहतरीन केच बगडते हुए सांदार वाफसी करते हुए डाक्टर जिसान प्रोम नूरपुर को भी चीता ही कह देते हैं और एक ओर चक्का तीसरी बोल पर दूसरा चक्का लगाते हुए और बोल सीमा डेका के बाहर काफि लंबा चक्का चक्के के बाद बोल हो जाएगी डोट चार बोल बार ररन और एक विकिट के नुक्सान पाफ़ पाँचवी पहले उबर की अंतिम बोल ले करते है यार डाक्टर जिसान आमिर फ्रोम गुडगाम के लिए और वाइड हो जाएगी बोल वाइड के बाद फुल टॉस बोल और एक ओबर हो जाएगा समावत बार रन एक विकेट के नुक्सान पर आमिर दस भी बोल ले करते है यार दूसरे पर की चोथी बोल और एक ओर कैच और भेतरीन गेंद बाजी करते हुए डाक्टर जिसान दस बोल बारे रन दो विकेट हो जाएंगे आमिर कुछ खास बल्ले बाजी नहीं कर पा रहे है डोट बोल काफी ज़्यादा गर्मी होती हुए मुकाबले में और मॉबाइल में दिक काता थी उसके बाद फिर बिकित के बाद फोल्टोस बोल और भेतरीन छक्का लगाते हुए आमिर फ्रम गुर्गाम को भी चीता ही कह देते हैं भेतरीन च्छक्का के आऊट होने के बाद लगाते हुए नहीं पकड़ पाएगा बोल जारे बोल्णरी के बार चार रन ओवर हो जाएगा समाब्त 22 रन दो ओवर की समाब्ति के बाद दो विगट के नुक्सान पर आमीर और दर्सक मुकाबले को देखते ही काफी जादा गर्मी और विजनोर के अंदर दिवान के किरकिट के पिरती कुछ जादा ही है बारी सोया धूँप नहीं होगी दिवान की विजनोर के अंदर किरकिट के पिरत तीसरे ओबर की पहली बोल ले करता ही है डाक्टा जी सान आमीर के लिए पटकी हुई बोल और बोल सीमा रेखा के बार काफी लंबा छक्का लगाते हुए आमीर फ्रम गुडगाम को भी गुलदार ही कह देते है बहतरीन छक्का लगाते हुए छक्के के बाद फिरता ही यार कटर बोल और हलके हाथों से खेल दिया बोल यार ये बोंडरी की तरफ और दर्सको को इसारा भी एमपार को इसारा डोट बोल तीसरी बोल ले करते हैं डोट के बाद ओर नो बोल का इसारा मा साथ धुपर आ वाईड के बाद और बोल होगी डोट बोल चोथी बोल ले करते हैं यार दाक्टर जिसान और बोल जारिया neighbor रिखा के भार रेकोर छक्काई सोबर में लगता हुआ जब दस्त वाफसी करते हुए आमिर स्कोर हो जाएगा चो तीस रन सोले बोलों की समापती के बाद पांचवी बोल तीसरे उबर की वाइड बोल ओप कटर वाइड बोल पांचवी बोल ले करते है यार और जब दस्त योर करो पिस्टंप की तरफ बोल हो जाएगी दोट पांचवी बोल अंतिम बोल पर लगा दिया चोका इसकोर हो जाएगा 38 रन तीन उबर की समापती के बाद दो विखिट के नुकसान पर आमिर फ्रॉम गुड गाम उननिस वी बोल ले करते है यार और एक और बहतरीन वाफसी गेंदबाजी करते हुए डाक्टर जी सान टोट बोल 20 भी बोल ले करते है यार और बोल जारी बॉंडरी की तरफ फिल्डर है मौजूद और जी हाँ भेतरीन केच लेते हुए वहाँ पर एक और विखिट गिर जायेगा और सांदार गेंदबाजी करते हुए डाक्टर जी सान प्रोम नूर्पुर को भी चीता ही कह देते हैं किस भी बोल ले करते है यार डाक्टर जी सान आमिर के लिए राण दा विकिट करेंगे गेंदबाजी और जब भरदास्त योरकर प्रोम नूर्पुर को भी गुलदार ही कह देते हैं और उस बोल की चेक जाच करते हुए कि विकिटो पर लगी है नहीं नहीं लगी बोल हो जाएगी डोट काफी जबरदास्त गेंदबाजी करते हुए डाक्टर जी सान और मकाबले को दर्सक काफी ज़्यादा निगहाओ गहरी निगहाओ के साथ मकाबले को देखते हुए चोथी बोल लेकर तयार डाक्टर जी सान और हैं बोल हो जाएगी डोट पांचवी बोल लेकर तयार और लगेगी कत्ती फिल्डर है मौजूद और बोल हो जाएगी डोट चटी बोल लेकर तयार चोबिसी बोल करेंगे डाक्टर जी सान आमिर के लिए और बोल हवा में हो जाएगी खड़ी कोटन बोल का चांच डाक्टर जी सान उसके नीचे नहीं पगड़ पाएँगे बोल हो जाएगी डोट चार अबर की समागति के बाद स्कोर 38 रन तीन विकेट के नुक्सान पर आमिर फिरोमगुडगाम पांच अबर शुरू छे अबर में 112 रन की जरूरत मुकाबले को जीतने के लिए और तीन विकेट हाथ में और निश हो जाएगी मिश टाइम और बोल डॉट 26 भी बोल लेकर तयार तूसरी बोल वाइड बोल वाइड के बाद एक बार फिर और ओफिस स्पीन और बोल होगी डॉट तीसरी बोल और बोल डी कर दिया पहतरीन गेंदबाजी करते हुए डाक्टर जिसान फ्राम नूरपुर को भी चीता ही कह देते हैं अधूत के इंदबाजी करकर बोल डी कर दिया चार विकेट हो जाएगे और फिर तयार और बोल हो जाएगी खड़ी उसके नीचे फिलडर मौजूद नहीं होगी बोल और बोल हो जाएगी डोट या मेरे सेहर डोट के बाद फिर कटर बोल और फिलडर मौजूद और जिहां एक और विकेट हो जाएगा पांच विकेट हो जाएगे काभी कमी स्कोर पर लगातार ग्यार बोल होती ही डोट और पांच विकेट आउट हो जाएगे अंतिम विकेट बाकी इस मुकाबले में आमिर 38 रन के स्कोर पर 5 विकेट खो देंगे अपना अंतिम विकेट बाकी पटकी हुई बोल और बोल सीमा रेखा के बाहर काफी लंबा चक्का और काफी देर के बाद 4-5 ओबर की समावति के बाद स्कोर हो जाएगा 54 रन 5 विकेट के नुक्सान पर आमिर बिरेक के बाद फिर होता हुआ मुकाबला सुरू अंतिम विकेट बाकी इस मुकाबले में अंतिम विकेट बाकी और दर्सक क्राउंड के अंदर या चुके हैं मुकाबला फिर होता हुआ सुरू पांच ओवर बाकी और एक विकिट पर एक सो छे रन की जरूरत आमिर फिरम गुडगाम को जीतने के लिए 31 भी बोल ले करते हैं और हलकी हाथों से खेल दिया बोल हो जाएगी डॉट दूसरी बोल ले करते हैं और वेट करके बोल को मार दिया और बोल जा रही है सीमा रेका के बहाद छेरा नो के लिए स्कोर हो जाएगा पचास रन 33 भी बोल ले करते हैं यार पट क्यों ही बोल और गती के साथ बोल आई थी बोल होगी डॉट 34 भी बोल और फुल टॉस पेरो की तरफ नो लुक के प्रियास में बोल हो जाएगी डॉट पांचवी बोल बोल हो जाएगी डॉट और दर्सक मायूस मनोरंजन नहीं मिला दर्सको को इस मुकाबले में लगवग एक तरफाई मुकाबला चलता हुआ दोट के बाद अगली बोल ले करते हैं यार और काफी लंबा छक्का लगाती है आमीर इस बार और बोल सी मारेखा के बार छे रनों के लिए च्यार उबर में 94 रनों की जरुत मुकाबले को जीतने के लिए अगली बोल और एक और छे नई है किसी के पास मोका और बोल सी मारेखा के बार जा रही है छे रनों के लिए सांदार छक्का लगाती है आमीर फिरम गुडगाम को भी चीता ही कह देते हैं स्कोर हो जाएगा 60 रन माप किजिए 62 रन 88 रन की जरूरत 38 भी बोल फुल्टोस बोल और बोल जारी अब उडरी के भार और जिहां कैच आउट हो जाएंगे इस बार और मुकाबला हो जाएगा समाथ डाक्टर जिसान एक तरफाई मुकाबले को जीत चुके हैं डाक्टर जिसान प्रॉम नूर्डपूर को भी चीता ही कह देते हैं मुकाबला हो जाएगा एक तरफा समात यह तो काफी normal हलका सा ही मुकाबला दर्शकों को मनोरणजन नहीं आओ इसमें एक तरफा ही जीतने में काम्याब हो जाएंगे डाक्टर जिसान फ्रॉम नूर्पूर मुकाबला हलके में ही समाप्त हो गया प्लेज वीडियो को लाइक गमेंट शेज जरूर कर दे चैनल पर नहीं हो तो सस्क्राइब कर ले फेशुक पर हो तो फोलो कर ले इस्टाइग्राम पर हो तो फोलो कर ले किर्किट विदमाई कर लिए तो काफी आसान सा मुकाबला डाक्टर जिसान ने जीत लिया है एक तरफा मुकाबला हो जाएगा समाथ फिलेज एक बार फिर वीडियो को सेड़ जरूर कर दें चैनल पर नहीं हों तो सस्क्राइब कर ले फेश उपर हों तो फोलो कर ले इस्टाग्राम पर हों तो फोलो कर ले किर्किट विदमाई कर लें सबी का बहुत वह धन्यवाद और वीडियो को सेड़ जरूर कर दें मुकाबला हो जाएगा समाफ एक तरफाई मुकाबला रहा और मुकाबला हो जाएगा समाफ बहतरिल कैच और मुकाबले को ही जिता दिया मुकाबला हो जाएगा समाफ और वीडियो भी हाँ पर हो जाएगी समाफ लेकिन बल्ले बाद तो काभी सांदार है आमिर लेकिन प्रेसर को नहीं जहिल पाए और मुकाबला हो जाएगा समाफ